आपने आज तक बहुत सी यूपीएससी सक्सेस स्टोरी सुनी होगी, लेकिन जो आज हम आपको सुनाने वाले हैं उसे सुनने के बाद आप भी कहेंगे कि कहां-कहां से आ जाते हैं ऐसे लोग। क्या आप सब कभी यहां तक अंदाजा लगा सकते हैं कि जिस इंसान को कभी चपरासी की नौकरी भी ना मिल सकी हो, वो एक दिन ias officer बन जाएगा? अगर नहीं तो आप पूरी तरह से गलत हैं। दरअसल राजस्थान के रहने वाले मनीराम शर्मा जो बचपन से ही बहरे थे, उन्हें चपरासी की नौकरी ना मिलने के बाद इस कदर मेहनत की कि आगे चलकर वे दुनिया की सबसे कठिन परीक्षा पास कर एक ias officer बनकर दिखाया। मनीराम शर्मा राजस्थान के अलवर जिले के रहने वाले थे और उनका बचपन बेहद ही गरीबी में गुजरा था। मनीराम के पिता एक मजदूर थे और हालात कुछ ऐसे थे कि मनीराम को रोजाना स्कूल जाने के लिए पाँच किलोमीटर पैदल जाना पड़ता था। उनके पिता चाहते थे कि मनीराम जल्द से जल्द किसी नौकरी में लग जाए ताकि घर की आर्थिक हालात को सुधारा जा सके। इसलिए जब मनीराम के बोर्ड परीक्षा पास करते ही हुए एक चपरासी की नौकरी पाने के फिराक में लग गए, लेकिन वहां उन्हें कहा गया कि एक बहरे को नौकरी नहीं मिल सकती क्योंकि इसे ना ही घंटी की आवाज़ सुनाई देगी और ना ही किसी की आवाज़ सुन पाएगा। ऐसे में इसे यह नौकरी कैसे दें। यह सुनकर मनीराम काफ़ी दुखी हो गए, लेकिन उन्होंने अपने पिता को विश्वास दिलाया कि वे एक दिन जरूर बड़े आदमी बनेंगे और किस्मत भी शायद कुछ ऐसे ही चाहती थी। फिर उन्होंने कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करनी शुरू कर दी और बहुत ही जल्द उन्होंने क्लार्क की परीक्षा पास कर डाली। इसी के साथ साथ उन्होंने अलवर से अपना ग्रेजुएशन भी पूरा कर लिया। फिर बच्चों को भी ट्यूशन देने लगे और इसी के साथ साथ उन्होंने पीएचडी के लिए स्कॉलरशिप भी हासिल की, जिसके बाद उन्होंने यूपीएससी परीक्षा पास कर ias officer बनने की ठानी। फिर मनीराम ने साल 2005 में यूपीएससी की परीक्षा पास की, लेकिन उनके बहरेपन की वजह से उसे नौकरी नहीं मिल पाई। इसके बाद उन्होंने दोबारा प्रयास करा और इस बार उन्हें नौकरी भी मिल गई, लेकिन उन्हें पोस्ट एंड टेलीग्राफ अकाउंट्स में नौकरी दी गई, जबकि मनीराम को ias अधिकारी बनना था। हालांकि कहते हैं ना, जो लगातार मेहनत करता है भगवान भी उसी का साथ देता है। इस बार मनीराम ने अपने कानों का ऑपरेशन करा लिया, जिसके बाद उन्हें अच्छे से सुनाई देने लगा। अब साल 2009 में मनीराम ने फिर से यूपीएससी की परीक्षा दी और इस बार पास भी हो गए और पास होने के साथ साथ नौकरी भी अच्छी तरह से मिल गई।